तो हेलो और वेलकम दोस्तों सौगत आपका फिर से एक नहीं गेम प्लेयोड एमराज खेलने जा रहा है दुबारा से हिट मैं 3 तो इससे पहले जो हमें कॉंट्रेक्ट मिला था वो दुबाई का और आज हमें मिला है एक नया कॉंट्रेक्ट और सुनते हैं ये दोनों क्या बात कर रहे है लेज़ गो गेम आउन अच्छा अब ये प्लान के बारे माँ बता रहे हैं तुम भी रड़ी हो ना I guess the world's most wanted fugitive will have to do Alexa Alexa Carlile is dead, according to the funeral invitation that is So naturally it caused quite a stir, when the late Matriarch turned up at the breakfast table, alive and kicking Carlile wisely sensing that a number is up जिली जख प्राइब एक्साँ जो आयाया है जो भी आफरी टीर प्राश चुनशे जका है यह को अद्म है विला आम प्राश मचल करो दो प्रांदों तो वे ट्रांस्पोर जात को अधर जरी हो कि अधर एंज स्वीमेश उन्हें कि ती गधने हैं कि अवर्ची एंदु वाल औली टेंटया कि प्रण दौनारी और कि और इंद नियॅ मेद टेंगा प्रिक्षाइ्ट नुट्पि dedic का तर थाधो जड़ने हैं अचल कि अचली इनलाओ के लाँ खाय। यूरह सुन्सीा कर दोद्सा भी को बारे ये अजले भी जा नाले वीडियोंहें वी बारे बिल्दी चेंवां वालिग्स पॉब बूर्वाद अटर्ला हम इसा भी तो तो यह हो चुका हमारा Mission Activate तो हमारे जो टार्गेट है वो है यह Alexa Carlas और एक हमें जो है case file निकान ली है मतलब कि एक case file जो यह madam ने कहीं पर छुपा के रखी वी है उसे भी हमें यहां से निकानना है और इस Alexa madam को मानना है और यहां पर इस बंगले के अंदर Alexa madam का जो भाई है वो मारा गया है या मर गया है देखना है देखिए अपर सुनते क्या बोलती है अमरी टाइना मैडम ओके यह जासूस है कोई अपर अपर आपकपश बहुत देखिए अपर आपके तो देखो यहां पर कॉंट्रैक्ट कुछ ऐसा है कि हमें एक तो एलेक्सा में आडम को मारना ही है वो बुडी ओरत जो की मीडिया से और टेक्नोलजी से काफी दूर है मतलब कि यह सबसे छुपके रहते हैं इस बंगले के अंदर और साला भूतिया बंगला दिख रहा है चारो तरफ बादल बादल चाये और आसपास कोई भी मकान नहीं है और लेकिन इस बंगले के अंदर इतनी सिक्रिटी है कोई अंदर नहीं जा सकता और यह देखे यहां पे इन्होंने एक प्राइवेट जासूस हायर किया है यह सामने के तरफ खड़ावा है और यह जासूस इसे लिए हायर किया है कि यह जो मैडम कारलास है इसका भाई मतलब कि मर गया है और इन लोगों को लगता है कि उसने आत्मात्या करिये लेकिन शायद ऐसा नहीं है तो फिर भी सब को लगता है कि वो आत्मात्या ने कर सकता है इसलिए मैड़म ने ढूणने के लिए इसको हायर किया है एक प्राइवेट जासुस को तो यह प्राइवेर डिटेक्टिव है तो इसकी जगे हमें लेनी है तो हम जो है इसकी जगे पे इस बंगले के अंदर एंटर होने वाले हैं तो हम यहां से निकलते हैं और यह देखिए यहां पे चारों तरफ गाड़ी गाड़ है और आगे के तरफ भी शाइद गाड़ है चलता हूं इदर से और इसको मुझे यहां पर पकड़ना है मैं कैसे पकड़ो यहां पे तो ओक्यों कि यहां पे भी लोग है तो मैं यहां पर नहीं पकड़ सकता उसको और अगर मैं उधर जाओंगा तो वो आदमी मुझे देख लेगा ठीक है मैं इधर जाता हूं और यहां पर भी देखे दो लोग यहां पर भी खड़े वे बैसके टांगे मैडम कारलास के बारे में कुछ बात कर रहे हैं ओके इधर भी गाड़ है चारो तरफ गाड़ है मतलब और वो आदमी कहा चला गया हम देखते हैं उसको यहां से नजर नहीं आ रहा है शायद मुझे उपर जाना चाहिए ओके यहां पर भी गाड़े हो और वो आदमी कहा गया है अच्छा वो आ रहा है उदर की तरफ से ठीक है ठीक है अब मुझे जो है उससे मारना है या उससे ब्योश करना है और उसकी जगे मुझे लेनी है मतलब कि उसके कबड़े मुझे पेल लेने है तो शायद मुझे लग भागते हैं जल्दी से बागते हैं यह क्या है यह आगे यह मेरे काम आएगा किसी को फिक के मार नहीं गया बॉल है यह नारेल है बता नहीं और यह कहा गया और यह अंदर की तरफ जा रहे हैं कि उसकी चेकिंग हो रही है यहां पर ठीक है अब यह कहां जाएगा अंदर ओ यहां पर एक खिड़की भी खुली भी है तो मैं यहां से अंदर भी जा सकता हूँ और यह अंदर के तरब ही जा रहा है को घुम्गे और मुझे लग रहा है कि यह शायद ही आएगा ऊकि यह आरा है और हमारा टारगेट देखो उपर की तरव के और यह आया है और मुझे इससे मारना है जल्दी से जल्दी से जल्दी से ऑफायो कि यह टांग और इसकी बोड़ी अल्मारी इस अल्मारी में डालते हैं जा भी जा और भाई तेरे कपड़े दे तो हमने ले लिए फाइनली उस जो डिटेक्टिव है जिन्होंने मैडम ने हाईर किया था प्राइवेट डिटेक्टिव मतलब जासू चान बिन करने के लिए और यहां पर क्या अब मैं जो है यह फूरे घर ओकि ओके माडम यहाँ गया ओके माइ इसलेटी यह फ्रेंस्बील बटलर है तो अब हमें जो हमें जो हमें जाना है और यह हमें वहां लेके जाना है मैडम कारलास है उसका बाई मतलब जहा है यह हमें यह हां पता लुदा लगाना है मैडम कारलास पा जोंब लो नाम है वह अलेक्सा कारलास को हमें इसके जाना हा % okay दिए माडम बारे और इन जो चुक्ढ़ पताए वहार आधर ok खो यह राइट वह राइट मैं है यहाला रूम और भालिएही है और लिएही मुझे दूर रॉद्योद्य। okay okay तो यहाँ पर बालंगे ओपर है यहाद वहाँ okay यहे एहाँ ठीक है ठीक है था घ्लक है हमारा कैमरा नीकाल के इसके बॉड़ी को जाएmost करना है और डिछते हैं कि इसक्या दिक्न आहां होई कर दोड़ा सा आगे चले okay okay तो इसको पॉईजन से मारा गया है लास्ट टाइम दस बज़े आगे आज पास और मारा गया है या इसने पॉईजन ले लिया है ये पता नहीं है अब इसको इसी की छान भीन करनी है सबसे पहले तो और यहां पे कहाँ पॉईजन है ये क्या है ये चाकू है और यहां पे पॉईजन कहाँ है ये पता नहीं है ओके ये कंपड़ रहा तो लास्ट नाइट वो शॉपिंग कर रहा था उनलाइन तो उसको सुसाइट करनी की क्या जरूत पड़ गी तो ये तो सुसाइट नहीं है इसका मतलब ये कि ये मडर है किसी ना किसी ने इसको मारा है तो अब ये किसने मारा है ये चान भीन करना है लेकिन मैं बता दूँ दोस्तों हमें ये चान भीन नहीं करनी चाहिए यह क्या है? ओके तो यह जो इसकी राइटिंग मैच करने के लिए हमें एक और किताब दूननी पड़ेगी कुछ और दूना पड़ेगा जिससे यह मैच करना है कि इसकी राइटिंग है या नहीं है यह सुसाइट नोट उसी का है क्या तो चलिए देखते हैं यहां पर कुछ और हमलता है क्या यहां पर बुक्ट औरे एक म्मटए मड़ी यह क्या दीखा बुक्ट सेलफ में अंदर कुछ है यह ओहो सीक्रेट डौर लिडन डौर है यह यह क्या है ओकेaces दौर नजर आ रहा है बाहर क्या जा रहा है मनलब छेद हो रहा है इसमें ठीक है कोई बाद नहीं और हमें यहां पर कुछ और मिलता है क्या देखते हैं यह क्या है प्राइब कोई डीक है खुष्ट्री बाद प्लान अब दॉर्ट्री चाहिए इसमें यह भी है तो दायना के रही है कि एक बात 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 करनी चाहिए इसके बारे में और यह क्या चीज है वहाँ है यह वाल कानी है सामने लाइट नजर आ रही है खेर छोड़ो इसको और अब हमें एक बार जाके बटलर से बात करनी चाहिए और बटलर क्या बोलता है वो देखते है तो यहाँ पर हम जो है अगर इसकी चाहन बिन करने बैटेंगे तो यह काफी ज़्यादा लंबा हो जाएगा और मैडम कारलास को हम नहीं मार पाएंगे लेकिन मैडम कारलास को मारने से पहले हमें जो है एक बार उसकी जो फाइल है हमारी केस फाइल उससे डूड़ना है और मुझे नहीं लगता यहां पर और यह देखी यह था वो ही डिन इस तरफ था वो छेद यहीं पर कहीं पेचाँ दो ऑक के यह यहां होना चाहिए चेद ऑखे और उसको छोड़ो अब हम चलते हैं एक बार बटलर के पास जाना चाहिए का ओके यहां पर सीडी है और मैडम उपर की तरफ ठीक है एक पर देखते हैं मैडम क्या कर रही है या I can't let you pass I'm sorry sir okay मैडम जा रही हो रही है तो भाइए मेरे को उनसे मिलना जाके नहीं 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 जाने देखा ओ मुझे घुर घुर के देख रहा है मतलब वो मेरे उपर गोली भी चला सकता है या मुझे पकड़ सकता हो तो मैडम के पास हम नहीं जा सकते तो ठीक है कोई बात नहीं हम एक बार बटलर के पास चलते हैं और बटलर को मिलते हैं और उसको बताते हैं कि भई यह हमें क्लू मिला है अ हैलो हैलो तो उस क्लू के हिसाब से क्या करना है अरे ये क्या ये तो हमें दिख रहा था वहां से कि यहां पर कुछ लगाना होता है शायद वह हमरे पास में नहीं है मिसिंग है कुछ पार्ट तो हमें जो है यहां से नजर आ रहा था यह वाला और यहां पर को नहीं है कुण चिला रहा है कछिए इस अजरै यहां यहां आद वाल करने हैं तो हमें उपर गूमने में कोया है और या बटलर के पास जाएंगे तो हमें पता चलेगा और पटलर इदैर ही है नाजे के तरफ कि भी खाल में था लबी इनल तो यही पहोना चाहिए बटलर यह लॉबी में आ गए हम लॉबी में आ गए ऑ यह खड़ा बैस कि टान लॉग्ट Okay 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 देवाइ और 4 okay .. we have to water again. we have to cover some other things but.. okay.... okay.. so we will have another clue we can get there because we didn't get more clue miteinander मिला ही नहीं है और एक बार हम जो है लेकिन हमें सबसे पहले केस फाइल चाहिए अगर हम इसी के पीच्छे लग जाएंगे कि मड़र की मिस्टरी को सोल करते बाटेंगे तो हमें जो है वह केस फाइल नहीं मिलेगे और मुझे लगता है कि भी साइब जो है वह उपर की तरव ही है क्यूंकि मैडम जो है उपर की तरव है मैं सारी से इसको मार दू拔 कै 걱정 कि इसको मैं मलसक्ता हूं मैडम कहां है मैडम ऊके वह अंदर की तरव हे मैं कैंने ठीक है कि तो मुझे इदर जाने के लिए क्या करना पड़े में स्क्रед uh ओके वो मैडम जारी है सामने से तो मुझे इधर जाने के लिए इनी के किसी आदमी का बेस बदलना पड़ेगा तो वही है मैं किसी आदमी का बेस बदल के आता हूं फिर देखता हूं तो मुझे कैसे रोकता है तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि किसी गाड की कपड़े चाहि कि तो यहां पर दो लोग है और इन दोनों में से किसी एक कपड़े पें सकते एक मड़े मिझे आदमी इधर के तरफ भी था यह लगा यह खड़ाओं कि तो मैं क्या करता हूं कि इस आदमी को मारता हूं यहां पर कोई है तो नहीं यहां कोई नहीं है तो मैं का करता हूँ इस आदमी को भेऊश करता हूँ और इसकी जगे ले ले लेता हूँ तो यह है मेरे पास में मैं पहले इसको भेऊश करता हूँ यह लग भेंस की टांग और इसकी बॉड़ी उठाता हूँ मैं और इसकी बाड़ी को ठीकाने लगाता हूं पहले और फिर देखते क्या होता है तो यहां पर अलमारी कहा है वजी कि इधर दिख रही है अलमारी इस अलमारी में इसको चुपाते हैं पहले क्योंकि मुझे इसके कपड़े चाहिए और हमने इसे मारा नहीं है हमने इसे स्री प्रोश किया तो अब ले लेते हैं इसके कपरे ओके अब जो है हम भी बन गए हैं यहां के गाड तो अब मैं जा सकता हूँ शायद उपर की तरफ मुझे यही लग रहा है कि जहां पर मेडम कारलास उपर की तरफ गूम रही है न वहीं पर ही केस फाइल होनी चीए ओके भाईया यह मुझे सर्च करने लग गए ओहो यह मुझे सर्च करने लग गए यह यहां पर थोड़ी से आफ़त हो गई और मैं कहां आ गया मुझे मेरे को खुद को नहीं पता ओके मैं इस में छुप जाता हूँ अब जब तक सर्चिंग बंद ने होती तब तक मैं भाहर नहीं निकल सकता तो यहां पर यह थोड़ी सी गड़़ड हो गई acio ऑके सर्चिंग बंद हो गई तो यहां पर सर्चिंग बंद हो गई और अब मैं जो हूँ कहां पे हूँ यह मुझे भी नहीं पता क्योंकि मुझे वहां पे दो जगे जो है ऐसे लोग मिले जो मेरे उपर शक कर सकते हैं और पता नहीं क्या और यहां पे एक आदमी है जो मेरे उपर शक कर सकता है यह देखे इसके सिर पे जो बॉल बनी भी है ये मेरे उपर शक्ट कर सकता है तो ओके यहां पर मुझे कुछ ये क्या है यहां पर क्या है ओके यहां पर ये कुछ है ये क्या है ये कौन है इसके पास मैं मुझे इंटल मिल रहा है तो यह मैडम कारलाज का ओफिस है यह पूरा की पूरा और मुझे लगता है कि केस फाइल मुझे यही पर मिलेगी क्योंकि जिस हिसाब से गार्ड ने भी बात किया कि यहाँ पे इसी जगे पर फाइल पड़ी भी है जहाँ पे बहुत सीक्रेट कोड हो गे रहा है और जो किसी को मिलेगा नहीं पता नहीं ऐसी कुछ बात कर रहे थे वो मुझे कुछ समझ में तो आया नहीं जादा लेकिन मुझे पता है कि ये क्या चीज़ है भी ये ओहो देख रहे देख रहे देख रहे ये देख रहे ये रहा वो सेफ तो इसके अंदर मुझे क्या चाहिए पासवर्ड चाहिए चार डिजिट का पासवर्ड और यह देखे यह यहाँ पर बनावा है गड़ी टेलिस्कोप आग और बार सिंगा हिरन तो मुझे लग रहा है कि यह जो चारो चीजे बनी भी है इनी के पास में यह चार डिजिट का कोड होगा क्योंकि यहाँ पर मुझे भी चार डिजिट ही चाहिए तो यह चीजे मुझे कहां मिलेगी क्या यह मुझे यही मिलेगी और वैसे तो मैंने आग अभी देखी थी यहा देख हैं यहां पर दो सी कहां मिलेकर मिलेगा कि कि यहां पर पोड कहां मिलेगा मुझे नहीं इसको नहीं चाव के कोई आ गया था पीछे कोन आया भीया ओके मैडम कारलास आ गई है यहां पर यह अच्छानक पता नहीं उपर क्यों आ गई मैडम मुझे तो पहले सबसे पहले केस फाइल निकालनी है यहां से कि यह कवों के आवाज कहां से अरी है मैडम कारलास यहां क्या कर रही है मैंसके टांक कब जाएंगे हैं ओके वह गाड़ वहां चला गया सामने की तरफ और मैं यहां पर मैंने यहां पर देखा था वह कहां पर ओ ओ ओ ओ ओ यह देखो यहाँ यहाँ पर है हमारा seven number मतलब आग के पास तो ऐसा ही मुझे घड़ी भी ढूननी है और हिररन भी ढूनना है और कया था टेलिस्कोप मैं उन्हें उपर देखा था मुझे याद आया मैने टेलिस्कोप उपर देखा था जब मैं उपर भाग के जा रहा था यहां देखा था मैंने टेलिसकोप यहां देखा था यहां देखा था यह रहा टेलिसकोप और यहां पर भी दिवार पर ओक्यों ओक्यों यह रहा यह रहा यह रहा नाइन सेवन नाइन मुझे मिल गया ये क्या है बंदुक है वैसा ये बंदुक नहीं ले सकते हम शौटगन है तो मुझे दो नमबर तो मिल गया है सेवन और नाइन और मुझे एक और डूनना है मतलब दो और डूनने है तो हिरन औरे यार ये लगे हिरन हिरन तो यहीं लगे वे हैं इसका मतलब मुझे यहां पर हिरन के पास में भी कुछ ना कुछ नमबर मिल सकता है लेकिन वह आदमी इससे पहले आ जाए ओके आदमी चला गया ओके चला गया चला गया आदमी चला गया अब फटा फट नमबर डूंडते हैं हमें सेवन और नाइन तो मिल गया है और यहां पर कहीं पर भी नमबर नहीं है भीया कहां पर है और एक वो रहा वो रहा वो रहा वो रहा वो रहा वो उसके पास भी मिल गया यस फाइव नमबर तो सेवन नाइन फाइव हमें तीन डिजिट तो मिल गया है और मैंने गड़ी देखी थी यहां पर यह रही गड़ी ये है गड़ी और इसके आसपास नंबर इसके आसपास कोई नंबर नहीं मिल रहा है कहीं गड़ी में चार बज़ रहे हैं तो चार तो नहीं है और एक बार और हम चेक कर लेते हैं यहां आसपास और चीज तो नहीं है ये गड़ी नहीं है ये नहीं है गड़ी एक मेंटे यह गड़ी है यह गड़ी में क्या है यह गड़ी में बज़ रहे हैं तीन तीन या चार बज़रे समझ में नहीं आ रहे और यह देखा यह टेबल के ओपर लिखावाया ओके होना चाही है यहांपर हमने सेफ़ देखा था यह रहा है तो यहां पर जो सबसे पहले घड़ी के पास में हमें जो मिला है वह मिला है और टेलिसकोप के पास में मिला है 9 ऑके और आक के पास में मिला था 7 और jar cake पास में मिला था 5 और उसके बाद करते हैं तो खुल गए हिस्तो हमें मिल गई हमारी एकेस ओके अब हमें मैडम कारलास की ऐसी तैसी करना है मतलब मैडम कारलास को जो है अब यहां से टपकाना है यह क्या कर रहा है यह ओहो यह लगावा है बातों में छोड़ो उसको और यहां से चलता है नीचे और मैडम कारलास को बताते हैं मैं आ गया हूँ कहां आ गया हूँ मेंडम कार्लास क्लिफ दfuzен करें आप कि मैंडम और एक हैं कि मैंडम के साथ में जो GARD है वो हमारे उपर शक्षंक पर सकता है और अब वो गाड़ जो है सामने की तरफ चला गया नहीं सामने की तरफ नहीं गया जा रहा है सामने की तरफ और अंदर कौन कोने वह अंदर है एक दो तीन चार लोग हैं अंदर कि अधिना एंभी आप मैडम निकले को निकला है यहां से ओके ओके यह चला गया है यहां पर एक मड़े मैं देखता हूं यहां से यह पोला सिक्रेट गेट अब यहां से दिखता है छेद में से दिखता है ओके मैडम उपर की तरफ वापस जा रही है यह क्या है इसके टांग उपर की तरफ वापस जा रही है मैडम तो मैडम के पास चलते है वापस मैडम के पीछे पी चलता है अब हमारा काम तो हो गया खतम यह आदमी खड़ावा है यह भी हम पे शक कर सकता है और वो आदमी जो गार्ड खड़ावा है वो भी हम पर शक कर सकता है तो हमें उससे बचके रहना है और ये कहां खड़ावा है ये बिल्कुल गेट के पास ही खड़ावा है तो मैं अंदर नहीं जा सकता हूँ अब ये पलड गया है अब मैं शायद फटाफट जा सकता हूँ तो मुझे लग रहा है कि मैडम यहाँ पर अभी हमारे सामने कम संगम दो तीन बार आ चुकी है तो इसका मतलब यह वापस नीचे भी जाएगी और शायद मुझे लगता है कि वापस उसी कमरे में जाएगी जहां से मैं अभी आया हूँ और मैं यहाँ से भाग लेता हूँ फटा पटा तो मुझे लगता है कि अगर वो मैडम अगर वापस उस कमरे में आएगी तो मैं उनको मार सकता हूँ बड़े आराम से तो मैं क्या करता हूँ कि वापस मैं उसी कमरे में जाके रुपता हूँ ओके और मैं मैडम का आने का इंतजार करता हूं मैडम कहां कहां है मैडम कहां थी मैडम हाँ ये इधर के दरब ओके तो मैडम आईगी मेरे कुर लग रहा है इधर वापस आईगी मैडम तो मैडम का आने का इंतजार करते हैं वापस नीचे और मेरे उपर अगर वो गाड़ शक कर रहा है तो मैं क्या करता हूं वापस उसी जासूस के कपड़े पेन लेता हूं जो मैंने पहले पेने थे तो वो कपड़े यहीं पर मिल गए ओके ये रहे ये रहे ये रहे ये रहे मिल गए ओके अब वो मैडम यहाँ पर आ सकती है और वो आदमी आप मेरे उपर शक नहीं करेगा मुझे ऐसे लगता है मैडम आ रही है क्या आहां है मैडम ओके वो वहाँ उपर की तरफ बैठे वी है तो मैं क्या करता हूँ रूम के अंदर जाता हूँ और वहाँ पे जो सीक्रेट गेट है वहाँ पे खड़ा रहता हूँ और वो आदमी यहीं पे आएगा एक मिट्ट मैं इसके अंदर जाता हूँ और वो जो गार्ड है वो यहाँ पे आके खड़ा होता है मैं उसको यहीं से दबो चलूँगा और यह छेद में से नजर आता है बिल्कुल मैडम कहा है मैडम कहा है मैडम इदर है तो मेर को लगता है वो नीचे आने वाली है तो मैं यहाँ से ही नजर रखता हूँ जैसे ही मैडम नीचे आएगी तो यहाँ से हम गोली तो नहीं चला सकते हैं मार नहीं सकते हैं देखता हूँ मैं यह मेरे बास में बंदूग है मैं इसे चला सकता हूँ कि मैं इसे नहीं चला पा रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ छेद में से हम देख सकते हैं बंदूग नहीं चला सकते हैं इस छेद में से ओके मैं क्या करता हूँ ये ले लेता हूँ जैसे ही वो गाड आएगा उसका सिर्फ मार के ओके ओके आगे मैडम मैडम आगे तो जैसे ही ये गाड आएगा मेरे पास मैं उसके सिर पे मार के इसको बेहुश कर दूगा और उसके बाद मैं मैडम का काम तमाम ये मैडम क्या करने जा रही है कहां जा रही है मैडम जी ओके ये मैडम कहा रही है माडम कहां जा रही है ओके वो किसी से मिल रही थी ओके तो वो हमें देख रही है या फोटो को देख रही है शायद फोटो के पास पास ही कोई छेद हो रखा ही है ओके तो यह गाड है अब ये गाड़ भी इनी के साथ आएगा मैडम तुम्हारे साथ जो गाड़ आ रहा है उसकी मैं ऐसे किता सी करूँगा और मैं ये इस शीशे में से उधर भी चेक कर सकता हूँ वो लोग आ रहे की नहीं आ रहे ये दो कर ये आ गया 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 तो गेड़ बंद है क्या ओके ओके इसकी बॉड़ी में फटा पड़ी दर चुपा देता हूँ ओके डम आप क्या करता हूँ बोलता हूँ और मेरे पास में कुछ है क्या चाकू ये गई मैडम ओके अब यहाँ पर कोई नहीं है ये क्या हो रहाँ ये क्या हुआ डाइना बोलते बोलते डाइना बोलते बोलते उसके आवाज अटक गई और चली गई ये क्या हुआ और मैडम का अब जो है यहाँ पर चुपा देते हैं उसके मूँ में मूँ के अंदर ही सीधा चाकू लगा वही है बहुत खतरनाक तरीके से चाकू लगा है तो यहाँ पे खूनी खून दिख रहा है और वह आदमी वहाँ पे वहुश पड़ावा है और हमने दोनों ही यहाँ पे काम कर लिए जो हमारा कॉंट्रेक्ट था मैडम को मारने का और केस फाइल को निकानने का तो हमने वह दोनों ही कर लिए अब यहाँ से जल्दी से हमें एक्जिट होना है चुप चाप से चुप चाप के हम भाग भी सकते हमको कौन रोकेगा हम तो जासूस है इनकी नजरों में लेकिन हम है एजेंट 47 ओके तो यहाँ पे जो ड लेकिन फिर भी हम पता लगाएंगे और अब हम यहाँ से जल्दी से एक्जिट हो जाते हैं ताकि कोई हमें पकड़ना ले और देख रहे हैं यहाँ पे चारों तरफ लोग ही लोग है यहाँ पे गाड़ ही गाड़ है एजेंट 47 इससे ज्यादा तेज नहीं भाग सकता एक तो यह थी मिस्टर ग्रेश के आवाज और मिस्टर ग्रेश के उपर किसी ने गोलिया चला दिये द यह क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है तो जल्दी से यहाँ से निकलते हैं और पहुंचते हैं मिस्टर ग्रेयो चे égal से पास पे हमें स्टार्ट रेटिंग बहुत बढ़ी है तो चलिए देखते हैं आगे बढ़के मिस्टर ग्रेस के साथ में क्या हुआ है ओके यह हमने किसी को मार लिया मार लिया मतलब मार दिया ओके एजेंट 47 है हम ही है ओके ओके ओलिवया को डूड़ना है तो यह एजेंट 47 है जो उस आदमी को मार के उसके कपड़े पेल लिया और उसने मिस्टर ग्रेस ने बोला कि ओलिवया को डूड़ना है और उसकी मदद करनी है ओके ओके यह यह आईसीय का बंदा आगया वह यह आईसे आईसीय का बंदा है यह यह रहा मिस्टर ग्रेस और इनको लगी विया गूली वह यह और यहां पर बहुत ओके यह आगया एजन्ट 47 ओके इसने पैचान लिया मिस्टर ग्रेस ने और यहां पर चारो तरफ लोग ही लोग है बंदुग लेके एजन्ट 47 कुछ नहीं कर पाएगा डशेशी अग भी एखो पाएगा okay Bishop एजन्ट 47 अब कर दoten हो बार दा हिएएघ करशिश कर लेकिन से पहले मिस्टर ग्रेस ने आपभा ग्रेस ने है बहूंना okay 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 तो ये पहले कह रहा था कि Agent 47 ने इसके माबाग को मारा है और ये यहां पर वो सबूत लेके आया है ओके तो इससे पहले जो हमने mission खेला था दुबईी का दुबईी के बाद में जब last में Agent 47 mission करके complete करके बाहर निकला था उसके बाद में डाइना को जो फोन आया था वो इसी का आया था ओके तो यहाँ पर Mr. Grace जो है वो दुनिया से चल दिये जो एजेंट 47 का खास बच्पन का दोस्त था और अब आगे देखते हैं आगे के mission में क्या होता है आगे के contract में क्या होता है क्योंकि डाइना को पता चल चुका है कि एजेंट 47 नहीं उसके माबाप को मारा है और उस समय जो डाइना थी वो बहुत छोटी थी इसका मदलब यह है कि एजेंट 47 उससे काफी बड़ा है तो I hope यहाँ पर आपने काफी enjoy किया होगा यह gameplay और अगले episode में देखेंगे कि आगे क्या होता है तब तक के लिए आप कर लिजे इस channel के subscribe अगर आप नीचे लाल बटन पर क्लिक करके आपने subscribe ने किया है तो फटा फट दबा जीजे और साथ ही दबाए गंटी का बटन जब भी हम नया वीडियो डालेंगे आपके mobile के घंटी भी बचेगी तो I hope enjoy इस वीडियो तो please like जरूर कीजेगा और thank you so much watching this game upload मिलते हैं अगले game upload में तब तक के लिए अपना खायल रखेगे Always keep smiling, जैहन and good bye